हेलो there everyone friends, स्वागत है आप लोग का मेरे एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में। सो, आज हम बात करने वाले हैं कि आप Asus ROG phone में जो प्रॉब्लम्स आते हैं वाईफाई रिलेटेड, ठीक है, उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। सो, रिसेंटली एक नया अपडेट आया था, तो उस अपडेट को जैसे ही मैंने किया, ये देखिए ये वाला अपडेट है, जैसे ही मैंने उसको किया एंड अपडेट करते ही मेरा वाईफाई काम करना बंद कर दिया था। फिर उसके बाद मैंने बहुत कोशिश की बट वाईफाई काम नहीं किया। तो न्यू अपडेट का वेट करने से अच्छा तो है, फिर मैंने थोड़ा बहुत रिसर्च किया तो मुझे पता चला कि किस तरीके से आप वाईफाई के जो प्रॉब्लम है उसको फिक्स कर सकते हो एंड जो आपने अपडेट किया है उसको छोड़ के जो पुराना अपडेट था जिस पे आपका बढ़िया तरीके से हर एक सिस्टम काम कर रहा था उसको किस तरीके से ठीक कर सकते हो। तो ये मैंने ऑलरेडी सॉल्यूशन कर लिया है। सो अभी मैं पहले आपको दिखा देता हूँ कि मेरा यहाँ पे बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। सो यहाँ पे देखिए मेरा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। सो यहाँ पे देखिए मेरा वाईफाई वगैरह पूरी प्रॉपर तरीके से कनेक्ट हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है, ठीक है। एंड मैंने इसको अपडेट कर लिया है एंड्रॉयड 12 पे, जैसे कि आपको देखने से पता चल रहा होगा कि ये एंड्रॉयड 12 पे स्विच हो चुका है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए एंड्रॉयड 12 लिखा भी आ रहा है। अपने मोबाइल को अनलॉक किया था बूट लोडर, तो बूट लोडर अनलॉक करने की वजह से तो मेरे को अपडेट्स आना बंद हो गया है। तो अपडेट करने के लिए आप लोग को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके मैं अपडेट करना पड़ता है। मेरे को यहाँ से जो नॉर्मली सबको अपडेट्स मिलते हैं ना, वैसे अपडेट नहीं मिल रहा था। ये मैंने वीडियो में ही देखा है, मुझे पता नहीं था पहले। तो मैं हमेशा ऐसे अपडेट पे जाता था एंड यहाँ पे प्रेस करता था अपडेट पे, अपडेट का ऑप्शन कहाँ चला गया, यहाँ पे अपडेट पे प्रेस करता था तो मुझे अपडेट नहीं मिलते थे। बट मैं वीडियोस में देखता था कि सबको अपडेट मिल रहे, मेरे को क्यों नहीं मिल रहा। फिर बाद में जब मैंने रिसर्च किया तब पता चला मुझे कि मैंने अपने मोबाइल का बूट लोडर अनलॉक कर दिया था, इसलिए मुझे अब से अपडेट नहीं मिलेगा और मेरी वारंटी भी ख़त्म हो चुकी है जो नहीं मिलने वाली है। इसलिए मैंने सोचा खुद से ठीक करता हूँ, सर्विस सेंटर में जाऊँगा तो वैसे भी पैसा ले गई। आप लोग चाहे तो सर्विस सेंटर भी जा सकते हो, बट अगर आप खुद से ट्राई करना चाहते हो सो अभी आपको ये पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपका ये वाईफाई काम करना स्टार्ट होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले आप लोग को ये जो फाइल है इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। ये फाइल आपका एटलीस्ट कितने एमबी का होगा, जीबी में होगा, ये 3.32 जीबी का है, ठीक है। इसके अंदर एक रोम है, उसको भी आपको इंस्टॉल करना होगा और कुछ ऐसी फाइल्स है जो आप लोग को ज़रूरत होगा आपके मोबाइल और पीसी को एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए। तो इसको एक्सट्रैक्ट करते ही आपके सामने कुछ ऐसा फोल्डर ओपन होगा, इसको आप ओपन कर लीजिए। सो ओपन करते आपको देखिए यहाँ पे कुछ फोल्ड फाइल्स देखने को मिल रहे होंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। ये है ADB folders, जिससे आप पता चल जाएगा। मैं धीरे बताने वाला हूँ आप लोगों को कि क्या क्या करने वाले हैं।
ये सब चीज़ें इंस्टॉल करनी होगी आप लोग को। Universal ADB drivers, minimal ADB drivers, ADB setups and इसको इंस्टॉल करना तो बहुत ईजी है। इस पे ये जो है ना, ये स्क्रू जैसा बना हुआ है, इस पे क्लिक करके आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। ये इंस्टॉल ऐसे क्लिक करना है, ये इंस्टॉल हो जाएगा। देन बाकी सब सॉफ्टवेयर नॉर्मल इंस्टॉल कर लेना जैसे करते हैं, पर इसको इंस्टॉल करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है क्योंकि इसमें यस नो वगैरह पूछते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, इस पर डबल क्लिक करना है आप लोग को। डबल क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे यस करना है। यस करने के बाद यहाँ पे देखिए यस और नो पूछेगा आपको, वाई और एन पूछ रहा है, तो आपको वाई टाइप करके एंटर दबाना है, फिर वाई टाइप करके एंटर दबाना है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल किया हुआ था, इसलिए मैं nothing need to file copy लिखा आ रहा है, बट यहाँ पे आप लोग फर्स्ट टाइम करोगे तो आपको फोर फाइल्स कॉपी लिखा आएगा, ठीक है। फिर आपको आप यस वाई दबा के, फिर आपको वाई दबा के एंटर दबाना है एंड यहाँ पे आपका कुछ सिस्टम आएगा, इसको आपको ड्राइवर्स आएगा, इसको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। सो यहाँ तक तो आप इंस्टॉल कर लोगे। देन उसके बाद आपको क्या करना है, तो आपको अपने मोबाइल को कनेक्ट करना है। अब मोबाइल को कनेक्ट करने से पहले आपको कुछ सेटिंग्स करनी पड़ेंगी, तो सेटिंग्स में आपको दिखा देता हूँ।
मोबाइल के सेटिंग पे यहाँ पे फ़ोन का सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगा। फिर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए सिस्टम पे जाना है। सिस्टम पे आते ही आप लोग को थोड़ा सा नीचे जाना है। यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, आपको ये डेवलपर ऑप्शन ऑन करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे फ़ोन है ना, फ़ोन अबाउट फ़ोन पे जाना है। अबाउट फ़ोन पे आने के बाद आपको सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे आना है। फिर आपको बिल्ड नंबर पे बहुत बार प्रेस करना है, तो नीचे लिखा जाएगा कि आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो चुका है। मेरा ऑलरेडी लिखा आ रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी ऑन किया हुआ है। तो आपको बैक जाना है, उसके बाद आपको डेवलपर ऑप्शन पे आना है। डेवलपर ऑप्शन के थोड़ा नीचे जाते ही आपको यहाँ पे मिलेगा यूएसबी डिबगिंग, ये आपका ऑफ होगा, आपको इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। यही कुछ करना था। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको आपके फ़ोन को यहाँ से कनेक्ट कर लेना है, कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे आना है, दिस पीसी में जाना है। दिस पीसी पे राइट क्लिक करके आपको मैनेज पे आना है। मैनेज पे आने के बाद डिवाइस मैनेजर पे जाना है। यहाँ पे आपको देखिए अदर डिवाइसेस लिखा आ रहा है, बेसिक सिस्टम डिवाइस, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेते हैं। फ़ोन को हम लोगों ने स्विच ऑफ कर लिया एंड इसको भी निकाल देते हैं। आपको अभी जाना है फास्ट बूट मोड पे, ठीक है। सो यहाँ पे जो आपका पावर बटन है इसको दबाना है एंड वॉल्यूम अप का बटन दबाना है, ठीक है। दोनों को एक साथ प्रेस करके रखना है। अगर आपका पुराना मॉडल का कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा तो आप लोग को दिखाएगा, आ, क्या बोलते हैं, लोगो शो करेगा, बट डायरेक्ट अगर आपका स्टार्ट बटन पे आ जाएगा तो आपको ऐसे करना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, इसको कनेक्ट कर लेना है।
ये सब कनेक्ट करने से पहले आप लोग को ये सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेने होंगे जो मैंने आपको बताया था, वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लोगे तो ही आप लोग को ऐसे शो करेगा यहाँ पे।
जैसे आप लोग मोबाइल को कनेक्ट कर लोगे तो आपको देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा एक ऊपर एंड्रॉयड डिवाइस बोल के, इस पर डबल क्लिक करके देखिए आप लोग को ये मिल जाएगा एंड्रॉयड ए डी बी इंटरफेस। जब तक आप अपने मोबाइल को फास्ट बूट पे नहीं डालोगे तब तक आपको ऐसा शो नहीं करेगा, तो फास्ट बूट पे आपको डाल लेना है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो फोल्डर है जो मैंने आपको दिखाया था इस पे जाना है। इस पे आने के बाद आपको यहाँ पे सी एम डी टाइप करके एंटर कर देना है। फिर यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा fast boot D E V I C E S devices and enter. तो जैसे आप इसको टाइप करोगे तो आपका देखिए model number and fast boot लिखा आएगा। इसका मतलब है आपका मोबाइल रेडी है फ्लैश होने के लिए, ठीक है। तो आप इसको कट कर दीजिए। एंड ये सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना मत भूलना, अगर आप इंस्टॉल नहीं करोगे तो आपका कनेक्ट नहीं हो पाएगा एंड फिर आप कमेंट्स करते रह जाओगे। फिर उसके बाद आपको इस वाले फोल्डर पे जाना है, ये है मेन फोल्डर। तो ये जो फोल्डर है ये है मेन फोल्डर। इसको जब आप एक्सट्रैक्ट कर दोगे ऐसे तो ये फोल्डर पता है कितने जीबी का है, ये फोल्डर आपको मिलेगा सेवन पॉइंट ट्वेल्व जीबी का, बट यह कंप्रेस होके पूरा फोल्डर three point twenty seven G B का हो रखा है, तो कम हो रखा है। अच्छा ये, ये डायरेक्ट फोल्डर चाहिए होगा तो <laughs> मैं नहीं देने वाला, ठीक है। सो अभी क्या करना है, आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे आना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको flash all F T M C M D इस पर डबल क्लिक करना है। देखिए डबल क्लिक करते कुछ ऐसा आपको शो होगा। अब यहाँ पे ये जो प्रोसेस चल रहा है इसको पूरी तरीके से कंप्लीट होने देते हैं। मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देता हूँ जिससे आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो। सो देखिए यहाँ पे हम लोग का ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद आपको ये ऊपर वाला जो है ना flash all A F T dot com इस पे जाना है। इस पे आपको डबल क्लिक करना है और ये प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाएगा। इस प्रोसेस को भी होने में थोड़ा टाइम लगेगा तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। एंड मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
सो, यहाँ पे हम लोग का ये प्रोसेस होके कंप्लीट हो चुका है। फिर जैसे ही आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो आपका जो मोबाइल पे कुछ ऐसा शो करेगा जैसे कि आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, दो ऑप्शन मिलेगा, एक फॉर्मेट का मिलेगा और एक फॉर्मेट नहीं करने का मिलेगा। आपको फॉर्मेट कर लेना है, मतलब वाइप कर लेना है अपने डाटा को। तो यहाँ पे आपको वाइप पे क्लिक करना है और वाइप पे क्लिक करने के लिए क्या आपको अप डाउन करना जो बटन है उसी से हो जाएगा एंड जो पावर ऑफ का बटन है उस पर क्लिक कर देना, जैसे कि आपको वीडियो में शो हो रहा है। सो उसके बाद आपको और भी नो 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 करके येस करके ऑप्शन आएगा, एक ही येस आएगा, उस पर जाके येस कर लेना है। उस पर आप क्लिक करते ही आपका बूट हो जाएगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो क्या हो रहा है। सपोज अगर ये सब करने के बाद भी आप लोग का नहीं हुआ तो दोबारा से आपको अपने पीसी से कनेक्ट करना है, फास्ट बूट मोड पे जाना है एंड आप लोग को flash raw as wipe data पे क्लिक करना है एंड बहुत सारे प्रोसेस होंगे एंड उसके बाद आप लोग का मोबाइल फिर से बूट होगा एंड आपको फिर से वो स्टार्टिंग वाली सेटिंग करनी पड़ेगी। बट मेरा ये दो जो पहले किया था flash F T M and flash A T A F T, इससे करने से हो गया था। बट किसी किसी का मतलब इससे पहले मैंने तीन चार बार और भी ट्राई किया था तब मुझे ये करने की जरूरत पड़ गई थी। बट अगर आपका इन दोनों से काम चल जाएगा तो ये नहीं करने से भी होगा। फिर उसके बाद देखिए ये बहुत ही पुराना अपडेट है, तो इसको आप किस तरीके से आप नया अपडेट कर सकते हो, ठीक है, नया अपडेट पे आप कैसे जा सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आना पड़ेगा, आपको बस Asus R O G 5 ROM लिखना है। तो सबसे पहले आपको ये वेबसाइट देखने को मिलेगा, इस पे जाना है। इस पे आने के बाद आप लोगों को थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे देखिए बायोस पे जाना है एंड यहाँ पे आपको सारे अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। बट अगर आपके इस मोबाइल पे ऑटोमेटिकली अपडेट आ जाता है, अगर आपने अपने मोबाइल को बूट लोडर अनलॉक नहीं किया था तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। बट अगर अपडेट ना मिले तो आप मैनुअली अपडेट कर सकते हो। ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस हो रखे हैं यूट्यूब पे, आप जाके उसको देख सकते हो। सो, आज के लिए वीडियो इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आपका ROG 5 का जो भी प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया होगा, वाईफाई रिलेटेड प्रॉब्लम हो या सिम रिलेटेड प्रॉब्लम हो या कोई दूसरा प्रॉब्लम हो, डेफिनेटली सॉल्व हो ही जाएगा। सो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं हम लोग इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye bye, tata, see you all guys.